दोस्तों, अगर आप SIP करना चाहते हैं, SystematicInvestmentPlan, मतलब आप किसी भी स्टॉक में SIP चलाना चाहते हैं, मतलब अपने मनपसंद का कोई स्टॉक है, केवल आप उसे ही बाय करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप उसे कैसे कर सकते हैं? ऑटोमेटिक बाय दोस्तों आप कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपका डीमैट अकाउंट Sbi Securities में है तो आप इसे ईजिली यहाँ कर सकते हैं। ठीक है, कैसे करना है दोस्तों हम इस वीडियो में देखेंगे, तो दोस्तों बने रहिए। फिलहाल दोस्तों मैंने ये Sbi Securities वाला ऐप ओपन किया हुआ है, अभी हम इन्वेस्ट वाले सेक्शन में हैं। ठीक है, तो दोस्तों जैसे अगर आपको किसी स्टॉक में SIP चलानी है, सबसे पहले हम वॉच लिस्ट में चलते हैं, वहाँ से हम समझेंगे। ठीक है, मान लेते हैं ये हमने स्टॉक कुछ ऐड किए हुए हैं। मैं चाहता हूँ कि मैं ये ट्राइडेंट या टाटा मोटर्स हर महीने बाय कर लूँ, मतलब मेरे पास टाइम नहीं है, बट एक दिन आए उस दिन ऑटोमेटिक ये हमारा बाय हो जाए, चाहे कोई भी प्राइस चल रहा हो। मतलब आप लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं कि एक दिन टाटा मोटर हो सकता है पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार का हो जाए, मतलब जस्ट फॉर एग्जांपल के लिए। ठीक है, तो आप इसमें SIP चलाना चाहते हैं। अगर आप म्यूचुअल फंड करते तो वो अलग बात है, बट SIP अलग है। मतलब आप डीमेट अकाउंट में अपनी SIP चला के स्टॉक को बाय कर सकते हैं, चाहे वो आप एक क्वांटिटी में बाय करें, चाहे आप दस क्वांटिटी में बाय करें। ठीक है, चलिए दोस्तों देखते हैं। तो दोस्तों जैसे हमें टाटा मोटर्स को बाय करना है SIP के थ्रू, तो दोस्तों हम इस पर क्लिक करते हैं। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे एक नया ऑप्शन आ रहा है इसमें SIP का, यहाँ पर, जो कि पहले नहीं आ रहा था, अभी एक नया अपडेट आया है। तो यहाँ दोस्तों हम SIP पे दोस्तों क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पेज ओपन हो जाता है, आप देख रहे हैं क्रिएट SIP। ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले आपको यहाँ एंटर करना है बास्केट का नेम। तो यहाँ दोस्तों आपको बास्केट नेम एंटर कर लेना है। जैसे कि मैं इसे एंटर कर लेता हूँ SIP। ठीक है, SIP के नाम से इसे ऐड कर लिया, या SIP Stocks कर लेते हैं, थोड़ा चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ मैंने यहाँ बास्केट का नाम दे दिया है SIP Stocks। Then दोस्तों यहाँ आप जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं अमाउंट के वाइज करना चाहते हैं या क्वांटिटी वाइज करना चाहते हैं। अगर आप खाली पर्टिकुलर अमाउंट के थ्रू करना चाहते हैं तो आपको अमाउंट सेलेक्ट करना है, या आपको पर्टिकुलर क्वांटिटी बाय करनी है तो आप यहाँ क्वांटिटी बाय कर सकते हैं। तो मैं क्वांटिटी के थ्रू दिखाता हूँ, ठीक है, कि आपको कितनी क्वांटिटी करनी है। देन दोस्तों स्टार्ट डेट यहाँ पूछ रहा है आपको कब से स्टार्ट करना है। जैसे कि आज है 27 अक्टूबर, तो मैं चाहता हूँ कि अगले महीने से स्टार्ट हो, तो मैं यहाँ जाता हूँ और यहाँ मैं डेट को चेंज कर लेता हूँ। ठीक है, मुझे नेक्स्ट मंथ में जाना है तो मैं नेक्स्ट मंथ पे क्लिक करता हूँ। यहाँ आप देखिए कि पाँच तारीख के आसपास मैं इसे बाय करना चाहता हूँ, तो मैं पाँच तारीख पे क्लिक कर लिया। सॉरी संडे है तो मैं छः तारीख को करता हूँ। आप ये देख लीजिए संडे मंडे ना हो, तो छः तारीख मैंने सेलेक्ट कर लिया है, देन ओके कर देना है। ठीक है, अब दोस्तों नीचे ऑप्शन आता है कि आप मंथली करना चाहते हैं या टू वीक में एक बार करना चाहते हैं या वीकली करना चाहते हैं या डेली करना चाहते हैं, ठीक है। तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि मंथली में बाय करना चाहता हूँ या मैं वीकली चाहता हूँ कि वीक में मेरा चार बार हो जाए, तो मैं यहाँ वीकली सिलेक्ट कर लेता हूँ। देन दोस्तों यहाँ फैसिलिटेटर कोड है वो आप छोड़ दीजिए, ऑप्शनल है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ I accept the terms and condition पर क्लिक करना है, तो चलिए क्लिक कर लेते हैं। Then proceed to add stock पे आपको क्लिक कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि SIP बास्केट के नाम से जो थी वो यहाँ है और यहाँ आप यहाँ देख रहे हैं कि टाटा मोटर्स ओपन होके आ गया। अब मुझे यहाँ क्वांटिटी फिल करनी है, ठीक है। तो यहाँ क्वांटिटी जैसे मैंने यहाँ एक रखी थी, मैं यहाँ दो क्वांटिटी बाय करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ क्वांटिटी इंक्रीज़ कर देता हूँ, तीन चार पाँच, जितनी आप खरीदना चाहते हैं। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा ज़्यादा मैं दो हज़ार रुपये ही खरीद सकता हूँ, तो मैं यहाँ तीन क्वांटिटी ही रखता हूँ, क्योंकि आप यहाँ देखेंगे छः सौ रुपये का शेयर है तो तीन क्वांटिटी आएंगी दो हज़ार रुपये में, ठीक है। देन दोस्तों क्रिएट SIP यहाँ कर लेना है और आपको यहाँ देखिए एक बार देख लेना, क्वांटिटी वाइज है आपका, स्टार्ट डेट आपकी वीकली है और टेन्योर अनटिल कैंसिल, जब तक आप कैंसिल नहीं करेंगे जब तक ये आपका चलता रहेगा। इन्वेस्ट क्वांटिटी तीन है, ये स्टॉक का नाम टाटा मोटर्स है, देन कंफर्म कर देना है। तो दोस्तों आपका ये हो चुका है। तो दोस्तों आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ ई SIP नाम का यहाँ आ चुका है और आपका SIP स्टॉक के नाम से दोस्तों एक बास्केट क्रिएट हो चुकी है, जिसमें दोस्तों ये हमने जो स्टार्ट किया है वो सिक्स नवंबर से, तो यहाँ पाँच नवंबर दो हज़ार अट्ठाईस तक ये एंड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ आप दिखा रहा है, ये देखिए इतने दिन तक ये चलेगा। स्टार्ट डेट दोस्तों यहाँ है छः नवंबर 2023 से। एंड दोस्तों अगर आपको लगता है कि आप इसका डेट को मॉडिफाई करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं बाद में। जैसे अगर आपको मॉडिफाई करना है तो आप इस पर क्लिक कीजिए एंड दोस्तों आपको मॉडिफाई पे यहाँ जाना है, मॉडिफाई पे चले जाइए। एंड दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर हम चाहें अमाउंट वाइज करना या मैं इन्हें चेंज करना चाहता हूँ तो ये देखिए चेंज नहीं होता, बट आप यहाँ डेट को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसे दूसरी डेट में चाहता हूँ तेरह तारीख, ओके, तो आप यहाँ डेट मॉडिफाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप कुछ मॉडिफाई यहाँ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये दोस्तों ये हमने कर दिया मॉडिफाई SIP, ठीक है। यहाँ क्वांटिटी अगर आपको चेंज करनी है तो आप क्वांटिटी यहाँ से कम और ज़्यादा यहाँ कर सकते हैं। जैसे मैंने तीन की जगह दो कर दी तो वो आप यहाँ कर सकते हैं। ये कंफर्म हो गया। तो दोस्तों ये हमारा कंफर्म हो चुका है, ठीक है। अगर दोस्तों आप SIP चला रहे हैं तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपके पास सफिशिएंट बैलेंस ज़रूर होना चाहिए आपके ट्रेडिंग अकाउंट या डीमेट अकाउंट में, अदरवाइज़ दोस्तों वो SIP आपकी एग्जीक्यूट नहीं होने की है, ठीक है। तो उस डेट से पहले आपके डीमेट अकाउंट या ट्रेडिंग अकाउंट में पैसा होना चाहिए, ठीक है।
और दोस्तों अगर आपको SIP को अपनी पॉज करना है तो आप पॉज भी कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ देखेंगे कि पॉज this SIP के नाम से आ रहा है। तो अगर आप यहाँ पॉज कर देते हैं तो ये आपका पॉज हो जाएगा और आपके SIP के जो पैसे हैं वो नहीं कटेंगे, ठीक है। एंड दोस्तों अगर आपको और भी स्टॉक इसमें ऐड करने हैं तो मॉडिफाई में जाइए, ये तो ऐसे ही था, फिर नेक्स्ट करते हैं। एंड दोस्तों यहाँ आप सर्च और ऐड यहाँ कर सकते हैं। जैसे कि मुझे और भी, जैसे ट्राइडेंट है, अगर मुझे ये स्टॉक चाहिए तो मैं इसे ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। अब आप देखिए ये हमारा और भी स्टॉक ऐड हो चुका है। ऐसे ही आप 10 स्टॉक एक बास्केट में ऐड कर सकते हैं। जैसे ही अगर आपको और भी करना है, जैसे H D F C bank, तो ये हमारा H D F C bank आ गया है। तो दोस्तों आप यहाँ देखेंगे ये हमारा H D F C bank भी आ गया। अब क्वांटिटी वाइज ही चल रहा है दोस्तों, यहाँ पर एक क्वांटिटी, अगर आपको क्वांटिटी मॉडिफाई करनी है तो आप क्वांटिटी मॉडिफाई कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि ये हमारा ट्राइडेंट है, इसे हम और क्वांटिटी इंक्रीज़ कर लेते हैं क्योंकि स्मॉल उसका है, ठीक है। मॉडिफाई SIP करते हैं। देन दोस्तों आप यहाँ देखिए कंफर्म कीजिए, देन कंफर्म कर दीजिए। देखते हैं होता है कि नहीं। दोस्तों ये हो चुका है हमारा। अगर आपको चेक करना है तो आप यहाँ चेक कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी स्टॉक ऐड करना है तो दोस्तों ये देखिए ये हमारे दिख रहा है यहाँ पर। और अगर आपको स्टॉक ऐड करना है तो इस पर क्लिक कीजिए, मॉडिफाई में जाइए, देन आप इसमें कोई भी स्टॉक ऐड कर सकते हैं। प्रोसीड टू एडिट स्टॉक में जाने के बाद यहाँ आपको सर्च करना है और फिर ऐड कर लेना है, ठीक है। तो जैसे अगर आपको रिलायंस ऐड करना है तो आप रिलायंस भी ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा मॉडिफाई कर देना है और कंफर्म कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा हो चुका है यहाँ पर SIP। तो बहुत इजी तरीका है, यहाँ आप SIP क्रिएट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों पॉज भी करके देखते हैं। अगर आपको पॉज करना है तो पॉज दिस SIP करते हैं, पॉज पे हम क्लिक कर लेते हैं। And are you sure you want to pause your equity SIP, yes, तो आपको यस कर देना है और ये आपका पॉज हो चुका है। देखिए एक्टिव नहीं है ना, अब हमारा पॉज है। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ SIP को क्रिएट कर सकते हैं और इसमें स्टॉक ऐड कर सकते हैं और अपने मनपसंद का कोई भी स्टॉक जो आप SIP के थ्रू लेना चाहते हैं वो आप यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा था। एंड दोस्तों अगर आपको देखना है अपनी रिपोर्ट तो रिपोर्ट कहाँ जाके देखेंगे वो भी हम देख लेते हैं, ठीक है। बैक चलते हैं, यहाँ आपको ये रिपोर्ट्स में दिख जाएगा, रिपोर्ट्स में SIP यहाँ दिख रही है और रिपोर्ट्स कहाँ दिखता है, आप बैक जाएंगे, यहाँ आपको इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको नीचे की तरफ आना है, देन आपको रिपोर्ट्स पे जाना है और यहाँ SIP आपको दिख जाएगा, ठीक है।
E S I P पर क्लिक करना है और आपको जो भी स्टॉक है वो दोस्तों यहाँ देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों बहुत ही आसान था आपको SIP क्रिएट करना। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो सिलेक्ट करना ना भूलें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो इतना ही, धन्यवाद।